हींग एक ऐसा घरेलू मसाला है जिसमें कई औषधीय गुण छिपे हुए हैं। हींग दरअसल फेरुला फेटिडा नामक पौधे का रस होता है। हींग इस पौधे के रस को सुखाकर बनाई जाती है। हींग की खेती भारत में बहुत कम मात्रा में की जाती है, लेकिन भारत में हींग का उपयोग विभिन्न खाद्य पदार्थों में किया जाता है। लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि हींग का उपयोग हम खाने पीने के अलावा भी स्वास्थ्य संबंधी सुधार के लिए भी कर सकते हैं। तो आइए आज की वीडियो में हम आपको हींग से जुड़े चार बेहतरीन हैक्स आपको बताते हैं। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप सच्चे भारतीय हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सब्जी बनाते समय अगर चुटकी भर हींग का पाउडर डाल दिया जाए तो इसका स्वाद कई गुना बढ़ जाता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि हींग का इस्तेमाल सब्जियों को स्वाद बढ़ाने के अलावा और भी कई कामों में किया जा सकता है? तो आज हम आपको हींग से जुड़े कुछ ऐसे बेहतरीन हैक्स के बारे में बताने जा रहे हैं जिनके बारे में जानकर आप यकीनन हैरान रह जाएंगे। नंबर वन, अरोमा थेरेपी के लिए उपयोग करें। अरोमा थेरेपी को सुगंध चिकित्सा के नाम से भी जाना जाता है। हींग पाउडर का उपयोग कई भारतीय रसोई में किया जाता है क्योंकि यह भोजन को स्वादिष्ट बनाने के साथ साथ एक अच्छी सुगंध प्रदान करने में भी मदद करती है। हालांकि इसका इस्तेमाल सिर्फ यहीं तक सीमित नहीं है क्योंकि यह कई औषधीय गुणों से भी समृद्ध होती है। इसके लिए इसका इस्तेमाल अरोमा थेरेपी यानी सुगंध के उपचार के लिए भी किया जा सकता है। इसलिए हींग का इस्तेमाल अरोमा थेरेपी यानी सुगंध से उपचार करने के लिए कर सकते हैं। हींग से अरोमा थेरेपी करके आप सर्दी, खांसी और जुकाम के साथ साथ कई मानसिक विकारों से भी छुटकारा पा सकते हैं। ज्यादातर लोग अपने मन और दिमाग को शांत करने के लिए अरोमा थेरेपी का सहारा लेते हैं। यह थेरेपी आपके मानसिक और शारीरिक स्वास्थ्य को बेहतर बनाने में मदद कर सकती है। नंबर टू, गार्डन के कीड़े मकोड़ों को करें दूर। अगर आपके गार्डन में कीड़े मकोड़े हो गए हैं तो उन्हें हमेशा के लिए गार्डन से दूर रखने में हींग आपकी काफी मदद कर सकती है। इसके लिए सबसे पहले हींग और दालचीनी के पाउडर को पानी में मिलाकर अच्छे से उबाल लें। इसके बाद गैस बंद करके इस मिश्रण को ठंडा करें और किसी स्प्रे बोतल में भर लें। अब इस मिश्रण का छिड़काव गार्डन के सभी पौधों पर करें। ऐसा करने से आपके गार्डन के सभी कीड़े मकोड़े नष्ट हो जाएंगे। नंबर थ्री, हल्की फुल्की चोट का ऐसे करें इलाज। कई बार कुछ न कुछ करते हुए चोट लग ही जाती है। अगर चोट लगने पर खून निकल रहा है तो उस जगह पर हींग का पाउडर लगाने से खून का बहना बंद हो जाता है। दरअसल हींग में एंटीबैक्टीरियल, एंटीसेप्टिक और दर्द से आराम देने वाले औषधीय गुण पाए जाते हैं, जिससे खून का थक्का जल्द ही बंद हो जाता है और घाव भरने की प्रक्रिया में भी तेजी आती है। नंबर फोर, खांसी जुकाम से मिलेगी राहत। सर्दियों में ठंड की वजह से खांसी जुकाम जैसी समस्याएं होना आम बात है, लेकिन इनसे राहत पाने के लिए हर बार दवाओं का सहारा लेना गलत है। ऐसे में हींग का इस्तेमाल आपके लिए सुरक्षित हो सकता है क्योंकि इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट गुण स्वास्थ्य के लिए बेहद लाभदायक होते हैं। बस जब आपको खांसी जुकाम की समस्या हो तो एक चुटकी हींग पाउडर के साथ आधी चम्मच शहद मिलाकर खाएं। अगर ऐसी कोई समस्या है तो आप इस नुस्खे का उपयोग दिन में कम से कम दो बार करें। तो दोस्तों ये थे हींग का इस्तेमाल करने से मिलने वाले शारीरिक फायदे। ये फायदे आपको कैसे लगे नीचे comment करके हमें जरूर बताना और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत।